Just want to take a moment of yours. अगर अभी तक आपने अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया then you can use the referral code sakshi dot patel one eight one ताकि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल सके। वहां पर अमेजिंग कोर्स है related to sociology for UGC, NTA, NET. बाकी मैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स में आ चुकी हूँ, जैसे कि इंस्टाग्राम हो गया, लिंक्डइन हो गया, टेलीग्राम हो गया, यूट्यूब एज वेल एज फेसबुक। तो ये कुछ आईडीज है, यहाँ पर जाकर के आप फॉलो कर सकते हैं मुझे। आप मेरा ऐप डाउनलोड कर सकते हो फ्रॉम प्ले स्टोर। वहां पर आपको live chat, discussion, free study material, course material, यहां तक कि पीवाईक्यूज वगैरह और अमेजिंग कोर्सेज मिलेंगे देखने के लिए। Thank you so much. Hello, namaste, खुशामदीद, welcome back to my channel Basically Felicia. If you new to my channel then do like, share and subscribe and please press the bell icon so that you will be notified each and every single time I'll be online. And today we will going to talk about Indology. आखिर Indology होती क्या है, एग्जैक्टली हम लोग इसमें पढ़ते क्या हैं, एंड आखिर Indology के बारे में लोगों को जो मिसकंसेप्शंस है उसे आज दूर करने की कोशिश करेंगे। So let's get started. तो सबसे पहले बात करते हैं शुरुआत से। ये जो पूरी दुनिया है इसको दो पार्ट में लोगों ने डिवाइड करके रखा हुआ था। एक आपका था वेस्ट साइड और एक था ईस्ट साइड। ओके, अब ये जो वेस्ट साइड था इसको लोग कहते थे ऑक्सीडेंट, एंड जो ईस्ट साइड था उसे ओरिएंट कहते थे। तो शुरुआत Indology से नहीं हुई थी, शुरुआत हुई थी ओरिएंटोलॉजी से। अब ये ओरिएंटोलॉजी क्या होता है, इसका मतलब ये है कि जितनी भी कंट्रीज आपको इस साइड नजर में आ रही है, जैसे कि चाइना, फिर ये इंडिया हो गया, फिर थाईलैंड हो गया, ठीक है, इंडोनेशिया हो गया, मलेशिया हो गया, ये सब ना ईस्ट साइड में है और इनका कल्चर लगभग सेम है। ओके, इनका लग, जो कल्चर है ये ऑलमोस्ट सेम है, जिसकी वजह से हम लोग इनको एक साथ पढ़ाई करेंगे, इनके कल्चर को, इनके लैंग्वेज को, whatever, not exactly language but इसका कल्चर, ठीक है, इसलिए ये सबको एक साथ पढ़ाई बिल्कुल कर सकते हैं और इसी चीज को कहा जाता है ओरिएंटोलॉजी। लेकिन आगे चल के लोगों ने कहा कि ऑफ कोर्स not, जो इंडिया है इसका कल्चर is very unique, आप इसको थाईलैंड के कल्चर के साथ मिला करके नहीं पढ़ सकते, वहां का कल्चर बिल्कुल डिफरेंट है। अगर आपको इंडिया के ट्रेडिशन को पढ़ना है, इंडिया के कल्चर को पढ़ना है, तो आपको यहाँ के टेक्स्ट बुक को पढ़ना पड़ेगा। Text book in the sense आपका हो गया रामायण हो गए, फिर महाभारत हो गए, ठीक है, और डिफरेंट डिफरेंट जो टेक्स्ट होती थी एंशिएंट टेक्स्ट, आप उसको पढ़ेंगे तो आपको इंडिया बेहतर समझ में आएगा। वो जो फिरंगी लोग जितने भी मेथड्स यूज करते हैं ना पढ़ने वढ़ने के, आप उसको मत करिए, आप सिर्फ यहाँ के रिलीजियस टेक्स्ट वगैरह को पढ़िए, यहाँ के कल्चर को जानने की कोशिश करिए, यहाँ के लैंग्वेज को समझिए, आपको इंडिया बहुत प्यारा नजर आएगा। आपको बिल्कुल समझ में आएगा कि इंडिया क्या होता है और इंडिया कहाँ बसता है। Okay, and this is known as Indology. ये छोटा सा चीज है Indology के बारे में। तो Indology is nothing but आप दो चीज को मिलाएंगे, इंडिया प्लस लॉजी, लॉजी मतलब होता है टू स्टडी, और दोनों को मिला देंगे इंडिया की study, to study India is known as Indology. Okay, यहां पर हम लोग एकेडमिक स्टडी करते हैं यहाँ की हिस्ट्री को, यहाँ के कल्चर को, यहाँ के लैंग्वेज को, लिटरेचर को, एंड जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में है, एज सिंपल एज दैट। यहाँ का सबसे मेन चीज जो Indology का है चीज, वो क्या है? इंडिया इज यूनिक, इसका कल्चर यूनिक है और इंडिया यूनिक है, इसलिए हम लोग इसको सबके साथ मिला करके नहीं पढ़ेंगे, हम लोग इसको अलग से पढ़ेंगे। And we need different tool to study India. आप इसको बिल्कुल इंडोनेशिया के साथ मिला के नहीं पढ़ सकते, आप इसको व्हाट से थाईलैंड के साथ मिला के नहीं पढ़ सकते। We need separate tool and this separate tool is known as Indology. And who is the father of modern Indology? Father of modern Indology is G S Ghurye. तो आपको ये पता होना चाहिए, एग्जामिनेशन में ये सवाल बिल्कुल आता है। And if anybody would ask you question in UGC NET, either MA entrance, uh, you're preparing for BHU, a lot of people message me ki ma'am, we are preparing for BHU entrance, we are preparing for, uh, JNU, Jamia Millia Islamia. Please go ahead with these topics. These are extremely important topics. If you are preparing for Upsc, trust me, आपका पेपर 2 यहीं से स्टार्ट होता है। आपको ये जो बेसिक कंसेप्ट है ये पता होना ही चाहिए। तो करंटली जो भी छोटे-छोटे टॉपिक्स आपको बिल्कुल नहीं समझ में आते हैं, पूछो ना, कमेंट सेक्शन में आप लोग ये बिल्कुल लिख सकते हो। Okay, so this is for it. I hope आपको ये चीजें अच्छी लगी हो। uh, मेरे ख्याल से मैं अपने साइड से पूरा ट्राई कर रही हूँ। हाँ, 10 मिनट के 20 मिनट के videos I can not give. Why? Because a lot of audience ask for short videos. इसीलिए हम इसको 5 से 6 मिनट में हर टॉपिक को समझने की कोशिश करते हैं। और उससे होता क्या है ना कि दिमाग में घुसता भी है। बात ये नहीं है कि आप कितना ज्यादा पढ़ते हो, बात ये है कि आप कितनी कम चीजों को परफेक्टली पढ़ते हो। ठीक, तो परफेक्ट पढ़ो और बढ़िया से पढ़ो दिन में। एंड बाकी अनअकैडमी में तो मेरे साथ आप पढ़ते ही हो। तो thank you so much, do like share and subscribe and see you bye in the next video. हम मिलते हैं आपको कल, डेली वीडियोस आने लगी है, थोड़ा सा मैं एक्टिव होने लगी हूँ, अब यही चीज बना रहे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। Thank you so much, do support, like share and subscribe. Bye bye.